Kabir और Farid partner हैं और प्रॉफिट लॉस शेयर क्या करते हैं आपस में in the ratio seven is to three. Kabir ने सरेंडर किया टू टेंथ फ्रॉम his share और Farid ने सरेंडर किया one tenth from his share. किसके फेवर में किया? Jyoti के फेवर में, जो कि एक नई partner है। आपसे कहा गया बताइए partners का नया ratio as well as sacrificing ratio क्या होगा। ठीक है बच्चों, तो क्वेश्चन में क्लियरली बता रखा है कि Kabir कितना दे रहा है Jyoti को और Farid भी कितना दे रहा है Jyoti को। Kabir एग्जैक्टली टू बाई टेन दे रहा है Jyoti को, वो Kabir का सेक्रीफाइस हो गया। Farid एग्जैक्टली वन बाई टेन दे रहा है Jyoti को, वो Farid का सेक्रीफाइस हो गया। और इनका नया शेयर निकालना है तो इनके सेक्रीफाइस को माइनस कर दीजिए फ्रॉम देयर ओल्ड शेयर, तो इनका नया शेयर आ जाएगा। रही बात Jyoti के शेयर की, तो जितना उसने, अ, Kabir से लिया या जितना उसको Kabir ने दिया और जितना उसको Farid ने दिया, दोनों जोड़ दीजिए, आपको Jyoti का नया शेयर भी मिल जाएगा। ठीक है बच्चों, तो आइए देखते हैं सॉल्यूशन को। तो बच्चों Kabir का सेक्रीफाइस है टू बाई टेन, Farid का सेक्रीफाइस है वन बाई टेन। रही बात इनके नए शेयर की, तो Kabir का नया शेयर आ जाएगा फाइव बाई टेन, पुराना शेयर था सेवन बाई टेन, जिसमें से उसने टू बाई टेन दे दिया तो बचा कितना, फाइव बाई टेन। Farid का नया शेयर आ जाएगा टू बाई टेन, पुराना था थ्री बाई टेन, दे दिया उसने वन बाई टेन, तो उसका हो गया शेयर नया टू बाई टेन। रही बात बच्चों Jyoti के नए शेयर की, तो जितना उसको Kabir से मिला जितना उसको Farid से मिला दोनों जोड़ दीजिए, तो Jyoti का नया शेयर हो गया थ्री बाई टेन। अब रही बात नया रेशियो की, तो नया रेशियो आ गया five is to two is to three. और रही बात sacrificingratio की, तो sacrificingratio हो जाएगा टू इज टू वन। Kabir का सेक्रीफाइस देखिए, Farid का सेक्रीफाइस देखिए, उनका रेशियो निकाल लीजिए, वो हो गया थ्री इज टू वन। ठीक है बच्चों, तो Kabir का सेक्रीफाइस टू बाई टेन, Farid का सेक्रीफाइस वन बाई टेन, तो sacrificingratio हो गया टू इज टू वन। और नया रेशियो तो आ रहा है आपका five is to two is to three. Clear बच्चों, नया रेशियो हो गया five is to two is to three.